Hello traders and welcome to the studio members. आज हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में दो स्टॉक share किए थे, जिंदल स्टील एंड सेकंड था हमारा सन फार्मा। सो जिंदल स्टील को हमने ट्रेड किया एंड ग्रुप में भी काफ़ी लोगों ने ट्रेड किया, काफ़ी ठीक ठाक प्रॉफिट इसके अंदर से निकाला। जैसे कि इसके उसको ऑफ कर देते हैं एंड यहाँ पर कुछ एक छोटी छोटी चीज़ें हैं, जैसे कि आप देखिए एक हमारी एक रेंज बनी है, ये मॉर्निंग के सपोर्ट पॉइंट्स हैं। प्राइस देखिए यहाँ से सीधे हमारा नीचे की तरफ गिर गया। अच्छा, इस सपोर्ट के ऊपर भी देखिए प्राइस ने कई सारे सपोर्ट्स बनाए थे। अभी आगे चलकर इसको वॉल्यूम और प्राइस दोनों के साथ में एनालाइज करेंगे और थोड़ा सा प्रैक्टिस करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि कई सारे स्विंग्स फॉर्म हुए आज मार्केट के अंदर, है ना। इसको डिलीट करते हैं। अभी आप देखिए इसको और थोड़ा सा जूम आउट करेंगे तो आपको यहाँ पर सपोर्ट्स दिखाई पड़ेंगे। यही वो सपोर्ट्स हैं। देखिए प्राइस जहाँ से पिछले तीन चार बार आया है इससे पहले भी, और यहाँ से अप साइड का मूवमेंट स्टार्ट हो गया था। जैसे कि अगर हम कुछ एरोज ड्रॉ करें तो वन टू थ्री फोर ये वाला, और यहाँ से फिर सीधे प्राइस हमारा ऊपर चला गया। और आगे की तरफ अपनी लाइन को इसको अगर हम स्ट्रेच करें तो यहाँ तक देखिए प्राइस हमारा आज भी उसी लेवल पर आया है जहाँ पर इससे पहले ये अप साइड की तरफ चला गया था। अब अगर इसको सेम लेवल से ऊपर गया था ना, इसी लेवल से ऊपर जाना तो ये चला जाता, बट प्राइस ने किया क्या है ना कि इस लेवल से आज ये नीचे की दिशा में गिरा। और जिंदल स्टील में मॉर्निंग से हमारा व्यू था कि अगर इसने नाइन फिफ्टीन के नीचे कोई अच्छा मूव दिखाया ना, मतलब क्लोजिंग भी अगर दे दी एक सिंगल कैंडल से तो मूव आ जाएगा। डेली टाइम फ्रेम का भी इंपैक्ट जिंदल के ऊपर काफ़ी अच्छा था। ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। सो यहाँ से अपने प्रॉफिट्स और क्वांटिटीज़ को देख लेंगे, एंट्री और स्टॉप लॉस पॉइंट्स को सबको देख करके फिर हम आगे की तरफ बढ़ेंगे एंड वॉल्यूम्स की क्या रूल्स हैं, वॉल्यूम्स के थ्रू हमने कैसे रीड किया इसको देखते देख लेते हैं। सो ओवरऑल हमारा जो आज का प्रॉफिट है nine one three five, nine thousand के अराउंड का प्रॉफिट, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। So nine thousand one hundred and thirty five rupees का प्रॉफिट है, कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं है लेकिन ठीक है, सेटिस्फाइंग प्रॉफिट है। सो, अब यहाँ से हम लोग अपनी ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। ऑर्डर बुक में आप देखिए टोटल जो हमारी क्वांटिटीज़ हैं टू थाउजेंड वन हंड्रेड क्वांटिटीज़ है। प्रॉफिट्स जिसको हमने इसके अंदर देखिए चार ऑर्डर्स आपको दिखेंगे। तो पहला ऑर्डर जो है वो हमने बी एस ई मार्केट में मार दिया था। सो ये अपनी क्वांटिटीज़ हैं, ये अपना ऑर्डर बुक है और एग्जीक्यूशन का प्राइस आपका बगल में है ये वाला। सो एंट्री जो हमने इसके अंदर ली थी five double one point double five पर हमारी एंट्री थी। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। स्टॉप लॉस का जो हमारा ओके स्टॉप लॉस जो हमने लगाए थे इसके अंदर five one two point ninety five rupees का स्टॉप लॉस था और five zero seven point two zero पर हमने अपने प्रॉफिट्स जितने भी थे सारे के सारे बुक कर लिए। स्मूथ मूवमेंट था। मॉर्निंग में 1.5 या 1.7 परसेंट का मूव मार्केट ने ऑलरेडी दिखा दिया था। थोड़ा सा छोटा सा रिस्क लिया था, सभी लोगों के साथ share किया था, तो काफ़ी लोगों ने ट्रेड किया, तो एक ठीक ठाक मूवमेंट इसने दिखाया हमको। बढ़ते हैं आगे की तरफ। जिंदल स्टील को ही हम आपको एनालाइज करेंगे, इसी को रीड करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जिस सिस्टम को अभी हम बताएंगे वो सिर्फ जिंदल में ही चलेगा, किसी भी स्टॉक में आप लगाओगे। बेसिकली ये प्राइस की रीडिंग है जिसको कि हम लोग वॉल्यूम्स के साथ में रीड करेंगे और इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। ओके, सो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप ट्रेडिंग चाहे जैसे भी करो, सब कुछ एक प्रोबेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है। हम लोग बाइंग करते हैं, सेलिंग करते हैं, ये जस्ट एक प्रोबेबिलिटी होती है। इतना हम लोग परफेक्ट नहीं है। अगर इतना ही ज़्यादा परफेक्शन है या फिर सब कुछ मालूम ही है तो फिर हम स्टॉप लॉस से क्यों लगा रहे हैं। कल का ट्रेड जब हम लोग देख रहे हैं ना, जैसे कि कल का नहीं, फ्राइडे के सेशन में हमने एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था पेटीएम के अंदर, बारह या तेरह सौ रुपये का प्रॉफिट चल रहा था। आप लोग उस वीडियो को देखिएगा, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो है। आई होप कि वो आपको नॉलेज देगा थोड़ी बहुत और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। सो आप देखिएगा बारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट कैसे वो चेंज हो गया हमारा। आज का जो सेशन था, आज मैं डे टाइम फ्रेम के ऊपर जैसे कुछ एक चीज़ हम आपसे बोल रहे थे डिस्कस करने के लिए, अब आप रीडिंग कीजिए। कोई एक छोटी सी कैंडल, जस्ट इमेजिन कि ये हमारी एक मेजर कैंडल है, जो हमें प्राइस की रीडिंग करनी है वो इस कैंडल के पास से करनी है। यहाँ पर हो क्या रहा है, जब जब प्राइस हमारा इस वाली कैंडल के ऊपर जाने की कोशिश करता है, इसके अंदर वॉल्यूम्स के फ्लो होते हैं, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं। इसके बाद में वापस से प्राइस हमारा हमारी इस कैंडल की रेंज के अंदर ही आकर के ट्रेड करने लगता है। अगेन जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाना चाह रहा है तो फिर से यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, मतलब हैवी क्वांटिटी में इसके अंदर वॉल्यूम्स फ्लो की जा रही हैं, वॉल्यूम्स आ रही हैं। फिर से प्राइस हमारा रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है। यहाँ पर हमने कलर्स को इतना नहीं किया है क्योंकि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, बट यहाँ पर एक रिजेक्शन के साथ में बेरिश कैंडल मार्केट फॉर्म कर रही है। अब एक चीज़ देख रहे हो, यहाँ से इस जगह पर अप साइड में प्राइस ने दो बार ऊपर की तरफ जाने की कोशिश की, बट वापस से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर जा रहा है। अब अगर ये स्ट्रांग है तो इससे ऊपर की तरफ निकल जाना चाहिए। इवन कम से कम शॉर्ट टाइम फ्रेम में जो ये सपोर्ट्स फॉर्म कर रहा है या फिर इवन जो रेजिस्टेंस फॉर्म कर रहा है, उन रेजिस्टेंसेस का ब्रेकआउट होना चाहिए। बट प्राइस क्या कर रहा है, हमारे इस वाली कैंडल के नीचे की तरफ आकर के ये ट्रेड कर रहा है। प्राइस ने हमारे इस लेवल पर एक अच्छा खासा सपोर्ट बना दिया। अभी जब हम लोग चार्ट्स पर चलेंगे ना तो आप देखिएगा कि प्राइस कैसे यहाँ पर सपोर्ट्स बना रही है। अच्छा, ड्राइंग भी हम इसलिए क्लियर कर देते हैं ताकि यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी अच्छी बन जाती है, समझ में आने लगती हैं चीज़ें। आप खुद देखिए कि जैसे कि ये हमारी एक इंपॉर्टेंट कैंडल, यहाँ पर प्राइस ने वॉल्यूम के साथ ऊपर की तरफ निकलने की कोशिश की और ये एक बेयरिश कैंडल बन गई, प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। फिर से देखिए प्राइस नीचे की दिशा में आया और फिर से यहाँ पर एक मूवमेंट आया, वॉल्यूम्स आई, बट प्राइस ने फिर से एक बेयरिश कैंडल फॉर्म कर दी। मतलब कि इस कैंडल के हाई के ऊपर भारी मात्रा में सेलर्स बैठे हुए हैं। जब जब प्राइस यहाँ पर जा रहा है इसके अंदर मूवमेंट आ रहा है। अब हमने इस जगह से सेलिंग नहीं की, हमने वेट किया कि प्राइस हमारा हमारे इस वाली रेंज के नीचे आकर के ट्रेड करे। यहाँ पर जैसे ही प्राइस ने आज हमारी इस लेवल के नीचे मूवमेंट दिखाया ना, हमने यहाँ पर अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट। ये तो हायर टाइम फ्रेम हो गया। एंड लोअर टाइम फ्रेम के अंदर क्या हुआ था, और प्राइस फिर यहाँ से हमारा नीचे की तरफ आने लगा, इस तरह से करते हुए ये नीचे की दिशा में आने लगा। हमने 915 के लो से थोड़ा सा ऊपर में जाकर के अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर रहा था, लोज को ब्रेक कर रहा था। मदर कैंडल फॉर्म की प्राइस ने ब्रेकआउट दिखा दिया, मदर कैंडल फॉर्म की प्राइस ने ब्रेकआउट दिखा दिया। अगेन यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म की प्राइस ने क्या किया ना, 915 के लो के नीचे आकर के इसने क्लोजिंग दिखा दी। हमने यहाँ पर सिर्फ रिट्रेसमेंट जो लिया, एक छोटा सा रिस्क लिया था, रिट्रेसमेंट का जो वेट किया था, आइडियली हमें 915 के लो पर अपनी एंट्री ले लेनी चाहिए थी, बट हमने 915 के अंदर जब प्राइस जाने लगा और 915 का लो ब्रेक करने से पहले जो लास्ट मदर कैंडल बनी थी, हमने जस्ट उस कैंडल के लो पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और उसी कैंडल के हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। क्लियर है ना? अभी काफ़ी कुछ ड्राइंग भी हो चुके हैं, सीधे चार्ट्स के ऊपर चलते हैं। देखिए ये अपनी lower time frame and higher time frame पर देखिए आप, डे टाइम फ्रेम। सिंपली जो हम आपको बताते हैं फॉलिंग रोज पैटर्न, यहाँ पर आप ये तीन कैंडल्स देखोगे, हमने क्या किया, इस ग्रीन वाली कैंडल का लो मार्क कर लिया। और इसी के लिए हमने आपसे बताया था ना कि ये जो ग्रीन वाली कैंडल हमारी, ये इंपॉर्टेंट कैंडल है। अगर ये इंपॉर्टेंट हमारी कैंडल है तो हम कैसे रीड करेंगे। जब आप वॉल्यूम्स को देखोगे तो प्राइस यहाँ पर क्या कर रहा है ना, फॉलिंग पैटर्न्स फॉर्म कर रहा है। अब आगे हम लोगों की रीडिंग होगी, वॉल्यूम्स को रहने देते हैं और प्राइस को रीड करते हैं। देखिए प्राइस क्या कर रहा है, इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर नहीं जा पा रहा है। ये जो ग्रीन वाली कैंडल हमारी फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की कैंडल, प्राइस हमारा इस कैंडल के ऊपर नहीं जा पा रहा। सेलिंग निकलने की कोशिश, सेलिंग निकलने की कोशिश की, सेलिंग। वॉल्यूम्स जब जब प्राइस हमारा हमारे लेवल को टच कर रहा है ना, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं। ऊपर जाना तो ये चला जाए ना, यहाँ से देखिए फिर इसने बाहर की तरफ जाने की कोशिश की, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गए और फिर से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। हमने क्या किया ना, ये जो ब्लैक वाली कैंडल बन रही है, आप इस वाली ग्रीन कैंडल को भी मान सकते हो। और हमने क्या की, छोटी सी जो विक निकली थी ये पूरी अपनी एक रेंज मार्क कर ली। हमें जो ट्रेड करना था 511 के आसपास में हमें ट्रेड करना था। अब यहाँ पर ये हमारे पास दो लाइंस बन गई। लोअर टाइम फ्रेम पर जाने से पहले यहाँ पर ये समझ में आया ना कि हम लोगों ने किया क्या, कि प्राइस हमारे रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक नहीं कर रहा है, इसको ब्रेक नहीं कर रहा है और प्राइस इस कैंडल की रेंज के अंदर ही ट्रेवल कर रहा है। जैसे ही प्राइस हमारा हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे निकला ना, हमें हमारा ये लेवल मिल गया जहां से हम प्राइस के अंदर ट्रेड कर सकते थे। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाइए। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये दो लाइंस बनी थी ना हमारी, फॉर्म हो जाने के बाद में यहाँ पर देखिए क्या हुआ, एक मदर कैंडल बनी, ठीक है, ये बड़ी मदर कैंडल बन गई। इसके बाद में ये एक छोटी सी कैंडल फॉर्म हुई, प्राइस ने लो ब्रेक कर दिया, है ना। यहाँ पर देखिए फिर से एक कैंडल फॉर्म हुई और प्राइस ने इसका लो ब्रेक कर दिया। आप देख रहे हो ना, ब्रेकआउट होने से पहले के ये जो सिम्टम्स हैं, प्राइस इंटरनल रेंजेस के अंदर या इंटरनल स्ट्रक्चर्स जो फॉर्म कर रही है, इसमें प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करते हुए नीचे की तरफ गिर रही है। यहाँ पर देखिए सपोर्ट्स को ब्रेक कर रही है और नीचे की तरफ गिर रही है। सबसे लास्ट जो मदर कैंडल हमें इसके अंदर दिखी वो ये ब्लैक वाली कैंडल, आप देख रहे हैं ना, दस बजकर दस मिनट की कैंडल, इसने एक मदर कैंडल फॉर्म की। सेम उसी टाइम पर आप देखिए कि वॉल्यूम्स किस तरह से इंक्रीज हो रही हैं। ऊपर की दोनों लाइंस को हम कर देते हैं। हमारे पास ये जो दो लेवल्स हैं 511.85 और 511.05, ये मेरे हायर टाइम फ्रेम के लेवल हैं। एंड हायर टाइम फ्रेम के लेवल के पास में और 915 की कैंडल को ब्रेक करने से पहले सबसे लास्ट मदर कैंडल जो फॉर्म हुई है वो ये वाली कैंडल। इन सभी लाइन्स को हम डिलीट कर देते हैं हायर टाइम फ्रेम की, है ना। अब इसको हम ले लेते हैं। हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था और जस्ट इस स्विंग के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया था। प्राइस ने देखिए ब्रेकआउट किया, जब ऊपर से नीचे की तरफ प्राइस हमारा आ रहा है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। जैसे ही प्राइस ने हमारी इस मदर कैंडल का लो ब्रेक किया, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। प्राइस ने रिट्रेसमेंट दिखाया बट वॉल्यूम्स कम है, समझ पा रहे हो ना। प्राइस को जब एक स्टेप आगे जाकर के थोड़ा सा एडवांस होकर के आप रीड करोगे ना, तो ऐसे आपको प्राइस को पकड़ना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए एक बेस होना चाहिए आपके पास कि आप कहाँ से शुरुआत कर सकते। कोशिश करिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप सीखोगे ना, उतना ही ज़्यादा आप पैसा बना पाओगे मार्केट। ऐसा नहीं है कि कुछ भी देख करके आपने हायर टाइम फ्रेम के लेवल मार्क कर लिए एंड लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के आप मदर कैंडल देख रहे हो, लेवल मार्क कर रहे हो, मदर कैंडल देख रहे हो, लेवल मार्क कर रहे हो, तो स्टॉप लॉस चला जाएगा। एक प्रॉपर वे होना चाहिए कि हम लोगों को काम कैसे करना है। जैसे आप देख रहे हो ना, कि हमने यहाँ पर हायर टाइम फ्रेम की कैंडल्स को रीड किया, लेवल्स, उन लेवल्स के अकॉर्डिंग हमने लोअर टाइम फ्रेम पर रीडिंग की, अपने लेवल्स ड्रॉ किए। हम देख रहे हैं कि ब्रेकआउट होने से पहले स्टॉक किस तरह के मूव दिखा रहा है। प्राइस को आप हटा दीजिए, आप सिर्फ वॉल्यूम्स देखिए। सेलिंग की जितनी वॉल्यूम्स हैं ये इंक्रीज हो रही हैं। मॉर्निंग की 9:15 की कैंडल ने ही वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कर दिया और यहाँ से फिर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको देखने को मिल रहे हैं कि वॉल्यूम सीधे सीधे अप ट्रेंड में है। और यहाँ पर जब प्राइस रिट्रेस होने जा रहा है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स हमारी कम हो रही हैं। और फिर से जब हमारा प्राइस गिरा है तो फिर से देखिए आप यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। ये हमारी मेन कैंडल है, क्योंकि अगर इसके नीचे प्राइस निकला तो मूवमेंट की उम्मीद बढ़ जाती है। ब्रेकआउट से पहले के मूवमेंट अभी हमने आपको बताया, वन ब्रेक हो, ब्रेक हो रहा है ना धीरे धीरे। अब ये हमारी 9:50 ये वाली कैंडल है, दस बजकर दस मिनट की कैंडल। जैसे ही प्राइस इसके नीचे आया ना, जैसे इसके नीचे आया था हमने इसी जगह पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और सेम दस बजकर दस मिनट की कैंडल के हाई के ऊपर हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया और उसी कैंडल के नीचे हमने जस्ट यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। अब बात आती है टारगेट हमने कैसे निकाला। प्राइस सीधे हमारा नीचे की तरफ जा रहा था। फर्स्ट टारगेट जो हमने ग्रुप में शेयर किया था कि पाँच सौ पाँच रुपये दस पैसे पर हम लोग यहाँ पर अपना टारगेट बुक करेंगे, लेकिन यहाँ पर तो प्राइस आया ही नहीं। कई सारे रीजंस हैं उसके। हम यहाँ पर निकल क्यों गए? क्योंकि देखिए इस जगह पर प्राइस ने एक बेस बना दिया था। तो जैसे ही मार्केट ने इस वाले रेजिस्टेंस को ऊपर की तरफ ब्रेक किया, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, और जैसे ब्रेकआउट हुआ ना हम बाहर निकल गए। टाइम भी हो रहा था काफ़ी ज़्यादा। ये तो पहला रीज़न है ब्रेकआउट हुआ। अब ये ब्रेकआउट हुआ कहाँ पर था आप ज़रा इसको, जब आप डे टाइम फ्रेम पर आओगे ना तो ये जो ग्रीन वाली कैंडल है, ये ग्रीन वाली कैंडल जस्ट इसका लो, ये अपना एग्जिट पॉइंट था आज का पाँच सौ सात रुपये बीस। इस जगह पर फिर हम यहाँ से बाहर निकल गए। आपने देखा ना ओवरऑल ये अपना entry point, stop loss point and target point था जहाँ से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। दस बजकर दस मिनट की कैंडल वो कैंडल थी जहाँ से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, ये वाली कैंडल। कोई बहुत बड़ा आर आर रेशियो में नहीं मिला था, छोटा ही आर आर रेशियो था, लगभग one is to three, one is to three के आसपास था, लेकिन सेटिस्फाइंग था। मार्केट की मूव जिस तरह से हो रही थी आप देख रहे थे ना, निफ्टी लाइफ टाइम हाई उसने आज के दिन लगा दिया, लेकिन स्टॉक्स की कंडीशन देख लीजिए, स्टॉक्स अपनी जगह से हिल नहीं रहे थे। सन फार्मा ने देखिए कितनी बुरी तरह से स्टॉप लॉस लिया हम लोगों का। हमें ये था कि प्राइस जैसे इस लेवल के ऊपर निकलेगा हम बाई करेंगे, वो बाई इनिशिएट भी हो गया, लेकिन यहाँ पर फिर हमें वो कन्फर्मेशंस नहीं मिले जो कन्फर्मेशंस हमें जिंदल स्टील दे रहा था, क्योंकि इसके मूवमेंट्स बड़े थे, प्राइस सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा था लगातार। वहीं जब आप देखोगे सन फार्मा को तो प्राइस ऊपर तो जा रहा था, लेवल ब्रेकआउट के समय यहाँ पर हमें कंफर्मेशन समझ में नहीं आया। एक वो होता है ना जो कॉन्फिडेंस, वो कॉन्फिडेंस नहीं मिला, प्राइस सीधे ऊपर की तरफ निकल गया और वापस से फिर नीचे की तरफ आने लगा, वॉल्यूम्स भी इंक्रीज होने लगे। और जैसे ही प्राइस तीन रुपये नीचे आया था यहाँ पर हमने एग्जिट करवा दी थी one thirty five, one thirty five point one zero यहाँ पर एग्जिट करवा दी थी। इसके पहले एग्जिट करवा दी थी इस वाली जगह पर कहीं प्राइस जब नीचे आने लगा ना तो फिर यहाँ से एग्जिट करवा दी थी। तो कुछ लोग तो कॉस्ट टू कॉस्ट निकल गए, कुछ ने लॉस बुक किया, लेकिन जितना भी लॉस था वो सारा का सारा हमारे जिंदल स्टील ने रिकवर करवा दिया। सो ये अपना ट्रेडिंग सेटअप था। दो ट्रेड्स थे जो हम लोगों ने आज के दिन किए। सन फार्मा में हमने बोला था कि स्टॉक अब ये कहीं नहीं जाने वाला, पूरे दिन साइड हो जाएगा। अगर ये ऊपर नहीं गया ना तो ये कहीं नहीं जाने वाला, ये साइड हो जाएगा। तो पूरे दिन देखिए इसने लोगों की स्टॉप लॉस ही लिए हैं। आप बाई करो एस एल जाएगा, सेल करो तो एस एल जाएगा, एस एल ही गया।
क्लियर है? आई होप कि काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, समझ में आया होगा। एस्प्रेसो है, आप चाहो तो एस्प्रेसो के अंदर अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हो। कई सारे बेनिफिट्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपको एस्प्रेसो में ही मिलेंगे, बाकी किसी भी ब्रोकर में नहीं मिलेंगे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है अकाउंट ओपनिंग का, आप अकाउंट ओपन करवा सकते हो। काफ़ी स्मूथ लगेगा, अदर जो प्लेटफॉर्म्स है उनसे काफ़ी स्मूथ चलता है, है ना। पहले भी हम बोल चुके हैं कि काफ़ी सारे ब्रोकर्स हमने यूज़ किए हैं, लेकिन इसके ऊपर एक तरह से सेटिस्फेक्शन लगता है, है ना। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप अपना अकाउंट ओपन करवाइए और इससे अपना ट्रेडिंग स्टार्ट कीजिए। ये मेरा पूरा वो एक्सपीरियंस है जो कि लाइव मार्केट से हम गेन करते हैं, कोशिश करते हैं वही एक्सपीरियंस आप लोगों तक हम पहुंचा दें, जिससे कि जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो ना तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए समझते हुए काम करो। Thanks and we will meet again.